नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको योग के बारे में कुछ रोचक तथ्य बताएँगे। योग एक आध्यात्मिक प्रक्रिया है जिसमें शरीर, मन और आत्मा को एक साथ लाने योग का काम होता है। योग शब्द तथा इसकी प्रक्रिया और धारणा हिंदू धर्म, जैन धर्म और बौद्ध धर्म में ध्यान प्रक्रिया से संबंधित है। इसकी खोज लगभग पाँच हज़ार साल पहले ऋषि अगस्त ने की थी, लेकिन जब भी योग की बात आती है तो सबसे पहला नाम पतंजलि का आता है। ऐसा क्यों? क्योंकि सबसे पहले ऋषि पतंजलि ने ही इसे झूठ, अंधविश्वास और धर्म से अलग कराया था। योग शब्द भारत से बौद्ध पंथ के साथ चीन, जापान, तिब्बत, दक्षिण पूर्व एशिया और श्रीलंका में भी फैल गया है और इस समय सारे सभ्य जगत में लोग इससे परिचित हैं। सिद्धि के बाद पहली बार 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने प्रत्येक वर्ष 21 जून को विश्व योग दिवस मनाया मनाने की मान्यता दी है। हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म में, हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म में योग के अनेक संप्रदाय हैं। योग के विभिन्न लक्ष्य हैं तथा योग के अलग अलग व्यवहार हैं। परम परंपरागत योग तथा इसकी आधुनिक रूप विश्व भर में प्रसिद्ध है। योग में चौरासी लाख आसन हैं और ये सभी जीव जंतुओं के नाम पर आधारित हैं। इन आसनों इन आसनों के बारे में कोई नहीं जानता, इसलिए सिर्फ़ चौरासी आसनों को ही प्रमुख मान लिया गया है और वर्तमान के समय बत्तीस आसन ही प्रसिद्ध हैं। सभी सभी आसनों में सबसे पहले सूर्य नमस्कार किया जाता है। इसके अलावा यह सभी योग आसनों में सर्वश्रेष्ठ है। यह अकेला अभ्यास ही साधक को संपूर्ण योग व्यायाम का लाभ पहुँचाने में समर्थ है। अभ्यास के साथ, अभ्यास से साधक का शरीर निरोग और तेजस्वी हो जाता है। योग के कई फ़ायदे हैं, जैसे इससे शरीर लचीला और निरोगी हो जाता है, अतः इसका बालपन से ही अभ्यास करना चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।